अचानक एक मोड पर सुख और दुख की मुलाकात हो गई। याद करते हैं लेकिन मुझे पाकर सब अपनों को भूल जाते हैं। किसी को देने के लिए सबसे अच्छा उपहार, उसकी भावना को समझना और उसे कदर करना। अजीब ढंग है जीने का। लोग साबुन से चहरा धोकर मुह साफ रखते हैं और सारा मैल दिल में जमा करते हैं। आजकल के रिष्टों से अच्छी मोबाइल की बैटरी हो गया है। खत्म होने से पहले वार्निंग तो दे देती है। तलाश सिर्फ सुकून की होती है। नाम रिष्टे का चाहे कुछ भी हो। जिंदगी का सबसे कठिन काम है इनसानों को पहचानना। बूंत सा जीवन है इनसान का। लेकिन अहंकार सागर से भी बड़ा है। तैयारियां तो जूट बोलने के लिए करनी पड़ती है। सच तो कहीं भी, कभी भी, कैसे भी बोला जा सकता है। कर्मों की चपेट से कौन बचा है। जिसने जैसा करा है, उसने वैसा भरा है। यह मिलावट का दौर है साहब। यहां दोश भी लगाये जाते हैं तो तारीफों के पोशाक में उस इनसान को कोई नहीं बदल सकता। जिस इनसान को खुद की गलती नजर नहीं आती। पैसा एक ही भाशा बोलता है कि अगर तुमने आज मुझे बचा लिया, तो कल मैं तुम्हें बचा लूँगा। अपनों का साथ बहुत आवश्यक है, सुख हो तो बढ़ जाता है और दुख हो तो बंट जाता है। जीवन के प्रतिजिस व्यक्ति के पास सबसे कम शिकायतें हैं, वही सबसे अधिक सुखी है। किसी की कोई बात बुरी लगे, तो दो तरह से सोचें। यदि व्यक्ति महत्वपूर्ण है तो बात भूल जाईए और बात महत्वपूर्ण है तो व्यक्ति को भूल जाईए। बहुत नम्रता चाहिए रिष्टों को निभाने के लिए। छल कपट से तो सिर्फ महाभारत रची जाती है। मुझे नफरत पसंद है लेकिन दिखावे का अपना पन नहीं। बहुत भाग्यशाली होते हैं वो लोग जिनका प्यार उनकी कद्र भी करता है और इजज़त भी। प्रार्थना करो केवल इसलिए नहीं कि कुछ जरूरत है बलकि इसलिए कि हम आभारी हैं भगवान कि जो कुछ हमारे पास है वो बहुत कम लोगों को नसीब होता है। सम्मान का दर्वाजा इतना छोटा और तंग होता है कि उसमें दाखिल होने से पहले सर को जुकाना ही पड़ता है। बड़ा बनना है तो हमेशा मर्यादा में रहो क्योंकि हमेशा बड़ी कमपनी के नाम के पीछे भी लिमिटेड लिखा होता है। अहंकार बहुत भूखा होता है और इसकी मन पसंद खुराख होती है। रिष्टे। मरने के बाद की गई तारीफ और दिल दुखाने के बाद मांगी गई माफी। दोनों का कोई महत्व नहीं होता। किसी के हक की रोटी छीन कर खाने से ज्यादा अच्छा है भूखे रहना। प्रकृती ने सभी को हीरा बनाया है। जो जितना घिसेगा उतना ही चमकेगा। लोग कहते हैं कि अपनों के सामने थोड़ा जुक जाना चाहिए लेकिन मैं उन्हें कैसे समझाओं कि अपना तो वो है जो हमें किसी के सामने जुकने ही न दे। अंदाज कुछ अलग है मेरे सोचने का। सबको मन्जिल का शौक है और मुझे सही रास्तों का। लोग कहते हैं पैसा रखो बुरे वक्त में काम आएगा। हम कहते हैं अच्छे लोगों के साथ रहो बुरा वक्त ही नहीं आएगा। जरूरी नहीं कि सब को पसंद आए बस जिन्दगी ऐसे जियों कि इश्वर को भी पसंद आए। सब को छोड़ देना पर मुस्कुराना और उमीद कभी मत छोड़ना। जिन्दगी ने एक बात तो अच्छे से सिखा दी कि हम किसी के लिए हमेशा खास नहीं रह सकते। लोगों से अच्छा तो गूगल है, लिखना शुरू करते ही दिल की बात जान लेता है, एक साथ सब के हिस्से से हर पल घट जाती है, कोई जी लेता है जिन्दगी, किसी की कट जाती है, प्रतिष्ठा तो खामोशियों का होता है, शब्द का क्या? वो तो मुकर जाते हैं हा अलाद देख कर, सचे रिष्ठे कुछ नहीं मांगते, सिवाए समय और सम्मान की, पैसों से सिर्फ पेट भरता है, दिल तो आज भी भावनाओं का मोहताज है, लोग पूछते हैं क्या करता हूं में, अब उन्हें क्या बताओं प्रेम की थी, अब रोज मरता हूं में, जू यहतर है फकीर हो जाना, इनसान कितना भी अमीर क्यों ना हो जाए, तकलीफ बेच नहीं सकता, सुकून खरीद नहीं सकता, टाइम पास करके किसी से पीछा छुडाना आसान है, लेकिन सच्चा प्यार करके किसी से दूर होना बहुत मुश्किल, मत दिखाओ जखम दिल के मुम्किन है मेरे किरदार में बहुत सी कमिया होंगी, पर शुक्र है ईश्वर का, किसी के जजबात से खेलने का हुनर नहीं आया, समय और भाग्ये दोनों ही परिवरतन शील है, इन पर किसी को अहंकार नहीं करना चाहिए, गमों से भरा है जिन्दगी का सफर, हर शखस आग आखिरी मन्जिल, सब का तजुर्बा यही कह रहा है, बचपन में मेरे दोस्तों के पास घड़ी नहीं थी, लेकिन समय सब के पास था, आज सब के पास घड़ी है, पर समय नहीं, जिन्दगी में टेंशन ऐसे पीछे पड़ी है, जिससे उसका पहला प्यार मैं ही हूँ, पुछ मिला है हमको, फिर भी सबर नहीं है, बरसों की सोचते हैं, पल की खबर नहीं है, नए रिष्टे ना बने तो मलाल ना रखना, पुराने टूट ना जाए, बस इतना खयाल रखना, सिर्फ दिखावे के लिए अच्छा मत बनो, वो परमात्मा आपको बाहर से नहीं, बलकि भीतर से जानता है, लोगों को अच्छा समझना छोड़ दो, क्योंकि अंदर से लोग वो नहीं होते, जो उपर से दिखाई देते हैं, खुद का अगर मान चाहते हो, तो दूसरों का भी मान रखो, कहने को अगर जीब मिली है, तो सुनने को भी कान रखो, किस्मत ने जैसा चाहा, वैसे ढल गए हम, बहुत संभल के चले, फिर भी फिसल गए हम, अपने बच्चों को संसकार दीजिए, नहीं तो यह आपके अंतिम संसकार में भी शामिल नहीं होंगे, मजाक नहीं है, भयंकर कलियुक चल रहा है, क्रोध में भी शब्दों का चुनाव ऐसा होना चाहिए, कि कल जब गुस्सा उतरे, तो खुद की नजरों में शर्मिन्दा नहोना पड़े, असली मर्द हालातों से लड़ते हैं, और कमजोर मर्द घर की स्त्रियों से, घमंड और पेट, जब ये दोनों बढ़ते हैं, तो इनसान चाह कर भी किसी को गले नहीं लगा पाता, जिन्दा लोगों की चुगलियां और मरे लोगों की तारीफ क्या स्वभाव है दुनिया की, हर किसी को सफाई मत दो, इनसान हो, साबुन नहीं, बेहद हदें पार की थी हमने, कभी किसी के लिए, आज उसी ने सिखा दिया हद में रहना, शिकायत करूं भी तो किस से, दर्द भी मेरा है और दर्द देने वाला भी मेरा, सिर्फ जहर ही मौत नहीं देता, कुछ लोगों की बातें ही काफी होती है, दिल अब पहले सा मासूम नहीं रहा, पत्थर तो नहीं बना, मगर अब मौम भी नहीं रहा, आग भी क्या अजीब चीज है, बातों से भी लग जाती है, जब सोच में बीमारी लग जाए, तो इनसान होश में होकर भी बेहोश ही रहता है, जिनको मेरी कदर नहीं अब मुझे भी उनकी कोई फिकर नहीं चलो थोड़ा सुकून से जीया जाए जो दिल दुखाते हैं उनसे थोड़ा दूर रहा जाए मुख के आगे अलग और पीट के पीछे अलग बोलने वालों से हमेशा सोशल डिस्टेंस बना कर रखिये ऐसे लोग खतरना बीमारी से भी ज्यादा खतरनाक होते हैं कोई इनसान हमेशा एक जैसा नहीं रहता वक्त हालात और लोग उसे बदलने पर मजबूर कर देते हैं सूखी होने के चक्कर में जो पूरी जिन्दगी दुखी रहता है उसी का नाम है इनसान मन की बात कह देने से फैसले हो जाते ह और मन में बात रखने से फासले हो जाते हैं शांत रहिए और मुस्कुराते रहिए यही काफी है आप से जलने वालों को और जलाने के लिए इस दुनिया में बिना विश्वास के न प्रेम संभव है न प्रार्थना सुलजा हुआ इनसान वो है जो अपने जीवन के निर्ण स्वयम लेता है और उन निर्णयों के परिणाम के लिए किसी दूसरे को दोश नहीं देता ज्यादा समझदार और मूर्ख में कोई फर्क नहीं होता ये दोनों किसी की नहीं सुनते मिलता तो बहुत कुछ है इस जिन्दगी में बस हम गिनती उसी की करते हैं जो हासल नहो सक ये दुनिया आपके विचारों का ही आईना है जब आप अंदर से परेशान होंगे तो आपको बाहर भी वही नजर आएगा हवाएं अगर मौसम का रुख बदल सकती है तो दुआएं भी मुसीबत के पल बदल सकती है हमेशा याद रखना एक प्रतिशत नेगिटिव आपके 99 प्रतिशत पॉजिटिव एनरजी खत्म कर सकता है खुशियों का कोई रास्ता नहीं खुश रहना ही रास्ता है दिखावे की कोशिश मत करना जब परफेक्ट हो जाओगे तो खुद ही नजर आ जाओगे जब तक कोई बेटा खुद बाप नहीं बन जाता तब तक पिता का हर निर्णय बुरा लगता है गाड़ी में अगर ब्रेक ना हो तो दुरघटना निश्चित है उसी प्रकार जीवन में अगर संसकार और मर्यादा न हो तो पतन निश्चित है काम्याबी आपको तब ही मिलती है जब काम्याबी आपको सांसों की तरह जरूरी लगने लगे जब तक्दीर ही तकलीफ की कलम से लिखी हो फिर किसी को क्या दोश दें यादें आती है यादें जाती है कभी खुशियां कभी गम लाती है शिकायत ना करो जिन्दगी से आज जो जिन्दगी है वही आने वाले कल की याद कहलाती है तुम किसी से भी खुश नहीं हो एक एक बार अपने अंदर ज्हांक लो, कहीं खुद से ही तो नाखुश नहीं हो, रहने दे उधार एक मुलाकात यू ही, सुना है, उधार वालों को लोग बुलाया नहीं करते, धुआ लकडी का हो, या फिर यादों का, दोनों सूरतों में आँख तो जलती है, रात भर गहरी नी दाना इतना आसान नहीं, उसके लिए दिन भर इमानदारी से जीना पड़ता है, जिनकी आँखें आंसुओं से नम नहीं, क्या समझते हो, उसे कोई गम नहीं, तुम तो तड़प कर रो दिये तो क्या हुआ, गम छुपा के हंसने वाले कम नहीं, जूट बोल कर कुछ भी हा पास हैं, कुछ पल खामोशियों में खुद से रूबरू तो हो लेने दो, जिन्दगी के शोर में खुद को सुना नहीं मुद्दतों से हमने, जीवन को इतना भी कठिन मत बनाईए, कि खुशियां आप से दूर रहें, नींद और निंदा पर जो व्यक्ति विजय पा लेते हैं, उन्हें आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता, बलक नहीं, इग्नोर करना सीखो, वरना तुम्हारी काम्याबी कैसे देखेंगे वो लोग, अपनी तरफ से जिन्दगी जीने के लिए जुनून चाहिए, परिस्थितियां तो हमेशा ही विपरीद बनी रहेगी, जिनक बेवजह सरहदों पर संजना है बंटवारे का, लोग मुद्दतों से एक ही घर में अलग-अलग रहते हैं, कुछ चीजें रोने से नहीं, सबर करने से मिलती हैं, समस्या आए तो समझ जाईए दोस्तों, जिन्दगी हमें कुछ नया सिखाने वाली है, इनसान भले ही रियक् पर हर बात नोटिस जरूर करता है, मीठे लोगों से मिलकर मैंने जाना कडवे लोग अकसर सच्चे होते हैं, पल-पल हमदर्दी जताने वाले निभाने के वक्त दूर खड़े नजर आते हैं, गिरगिट की तरह रंग बदलने वाले कभी वफादार नहीं होते, इसलिए जो इनसान बार-बार अपनी बात से मुकर जाए, उस पर कभी भरोसा मत करना, जिन्दगी में अब इतना कुछ बुरा हो चुका है, कि अब कुछ बुरा भी हो, तो बुरा नहीं लगता, जिन्दगी में अच्छे बनो, पर हर बार सबको आपकी अच्छाई साबित भी मत करो, जिसे समझना होगा वो समझेगा, आप अच्छे हो, वही काफी है। जहां आपकी कोई कीमत नहीं है, वहां पर रुकना अनुचित है। चाहे वह किसी का घर हो या किसी का दिल। जिंदगी में एक ऐसा शखस जरूर होना चाहिए। जब वह हाल पूछे, तो उसे सच बताया जा सके। जो दूसरों की हक और खुशी छीन लेता है, उसके दुख की उम्र लंबी होती है। याद रखना, अगर बुरे लोग सिर्फ समझाने से समझ जाते, तो बांसुरी बजाने वाला कभी महा भारत होने नहीं देता। किसी के प्रती मन में क्रोध रखने की जगह उसे ततकाल प्रकट कर देना अधिक अच्छा है, जैसे पल में जल जाना, देर तक सुलगने से अच्छा है। इंसानियत दिल में होती है, हैसियत में नहीं, ऊपर वाला कर्म देखता है, वसियत नहीं, अच्छे समय से ज्यादा अच्छे इंसान के साथ रिष्टा रखो, अच्छा इंसान अच्छा समय ला सकता है, अच्छा समय अच्छा इंसान नहीं ला सकता, हाथों में पत्थर न तकलीफ देता है, लेकिन सब के साथ रहकर अकेला महसूस करना यकीन मानो, इनसान को अंदर से मार देता है, खेत बेच कर नौकरी लेना आसान है, नौकरी करके खेत लेना बड़ा मुश्किल है, मेरी जिन्दगी में दर्द तो बहुत है, मगर कभी किसी को दिखाया नहीं और बिना दिखाये जो मेरे दर्द को समझ सके, ऐसा उपर वाले ने मेरे लिए कोई बनाया नहीं, जिन्दगी ऐसी न जियो की लोग शिकायत करें, बलकि ऐसी जियो की लोग तुम्हें फिर याद करें, मन भले खाली खाली रह जाए, मगर स्त्री की गोद और पुरुश की जे खाली नहो, वरना जमाने के लोग तानों से मार देते हैं, अगर तुम्हें किसी से किसी चीज का बदला लेना है, तो खुद को सफल बनाने में लग जाओ, क्योंकि मेरी मानों तो इस से बड़ा बदला यहां कोई नहीं, कभी आशा की खुशी, कभी निराशा का गम, कभी क कुछ पाने की आशा, शायद यही है जिन्दगी की परिभाशा, किसी ने पूछा, इस दुनिया में आपका अपना कौन है, मैंने हंसकर कहा, समय, अगर वह सही तो सभी अपने, वरना कोई नहीं, जब इनसान का स्वार्थ पूरा हो जाता है, तब हाँ आपसे मिलना तो बोलना भी छोड़ देता है, जिन्दगी एक रात है जिसमें न जाने कितने ख्वाब हैं, जो मिल गया वो अपना है, जो तूट गया वो सपना है, कभी जो जिन्दगी में ठक जाओ, तो किसी को कानो कान खबर भी न होने देना, क्योंकि लोग तूटी हुई इमारतों की इ इंसान की आदत में, बस वो ही लोग आप से चिड़ते हैं, जो आपकी बराबरी नहीं कर पाती, अकसर कुछ सही होने से पहले बहुत कुछ गलत होता है, निकलता है रोज एक नया सूरज ये बताने के लिए, कि उजाले बांट देने से उजाले कम नहीं होते, मिलकर सबसे पर दब कर किसी से नहीं, कई बार यह सोचकर दिल मेरा रो देता है, कि मुझे ऐसा क्या पाना था जो मैंने खुद को भी खो दिया, समय, सम्मान और विश्वास ये तीन चीजें ऐसी होती हैं, जो एक बार हाथ से गई, तो फिर दोबारा लोट कर कभी नहीं आती, कम बोलने वाले सिर्फ उन्ही के सामने ज्यादा बोलते हैं, जिनें वो पसंद करते हैं, कभी कभी शब्द और सोच भी दुरियां बढ़ा देते हैं, क्योंकि कभी हम समझ नहीं पाते, और कभी हम समझा नहीं पाते, लोग क्या कहेंगे, पहले दिन हसेंगे, दूसरे दिन मजाक उड़ाएंगे, और तीसरे दिन भूल जाएंगे, इसलिए लोगों की परवाह मत करो, करो वो जो उचित हो, जो तुम चाहते हो, जिसमें तुम खुश हो, याद रखना, जिन्दगी तुम्हारी है, लोगों की नहीं, नया नया सब अच्छा लगता है, सच्चाई तो पुराना होने के बाद ही पता चलती है, फिर चाहे वो कोई चीज हो, या इनसान, लोग कहते हैं कि पहला प्यार कभी भूला नहीं जा सकती, तो लोग माबाप को कैसे भूल जाते हैं, जो हर किसी का हो जाए, उसका नहीं होना ही बहतर है, बहुत करीब से देखा है मैंने जिन्दगी को, पल भर में लोग पराया कर देते हैं, सच्चाई हमेशा खामोश रहने वाले इनसान के अंदर ही मिलती है, जूट बोलने वाले तो हमेशा शोर मचाते रहते हैं, अपनी कमजोरियों का जिक्र कभी न क करना जमाने से लोग कटी पतंग को जम कर लूटा करते हैं, मुझे लोगों को माफ करना आता है, पर दोबारा दिल में जगह देना नहीं, अपनों को बस उतना ही अपना बनाओ, कि वो तुम्हारी मन की शान्ती न छीन पाएं, गुजरी जिन्दगी को याद मत कर, किस्मत में जो लिखा है उसकी शिकायत मत कर, जो होना है वो होकर रहेगा, कल की चिन्ता में आज की हंसी को बरबाद मत कर, जिन्दगी में लोग वक्त बदलने वाले होने चाहिए, वक्त के साथ वह बदल जाए, ऐसे नहीं, अगर कोई अकेला है तो इसका मतलब यह नहीं कि उसे कोई पसंद नहीं करता बलकि वह अकेला इसलिए है क्योंकि उसने दुनिया की आउकात जान ली है एहसास सच्ची हो वही काफी है यकीन तो आजकल लोग सच पर भी नहीं करते हैं जब खोने की नौबत आती है ना तभी पाने की कीमत समझ में आती है किसी से दिल लग जाए वह प्रेम नहीं है किसी के बिना दिल न लगे हाँ वह प्रेम है रंग बदलती इस दुनिया में मुझे मेरा बेरंग होना पसंद आया मुँ पर कड़वा बोलने वाले लोग कभी धोखा नहीं देते क्योंकि मैंने अकसर मीठे बोल बोलने वालों को वक्त के साथ बदलते देखा है खुश होना है तो तारीफ सुनिये और बहतर होना है तो निंदा अच्छे लोगों में एक खास बात होती है कि वह बुरे वक्त में भी अच्छे होते है सब कुछ सीखना ही ग्यान नहीं है कुछ बातों को नजर अंदाज करना भी ग्यान है तस्वीरें लेना भी जरूरी है जिन्दगी में आइने गुजरे लम्हें नहीं दिखाती आप कितने भी बहतरीन बन जाना लोग आप से बहतर की ही तलाश करेंगे जब सफर में अकेला चलना आ जाए तो खुद से अच्छा हम सफर कोई नहीं जितनी जरूरत उतना रिष्टा है यहां बिन मतलब कौन फरिष्टा है यहां किसी के लिए हमेशा हाजिर रहोगे तो लोग अच्छा नहीं पाल तू समझने लगेंगे जो बात दिल में है उसे बोलने की हिम्मत रखो और जो बात किसी के दिल में है उसे समझने की समझ रखो एक मैं हूँ जो खुद को न समझ पाया आज तक एक दुनिया है न जाने क्या-क्या समझ गई दिल डरता है अब शिकायतें करने से लोग गलती सुधारने की जगह छोड़ना पसंद करते हैं गलत लोग सभी की जिन्दगी में आते हैं लेकिन सीख हमेशा सही दे कर जाते हैं इस दुनिया में वह इनसान ही सबसे मजबूत है जिसके ख्वाब भी तूटे, सपने भी तूटे, दिल भी तूटा और अपने भी रूठे हैं फिर भी कहें मैं ठीक हूँ जहर मरने के लिए थोड़ा सा लेकिन जिन्दा रहने के लिए बहुत सारा पीना पड़ता है कौन किसके लिए कितना कीमती है वक्त तो बता ही देता है किसमत धोखा नहीं देती, धोखा तो वो लोग देते हैं जिन पर हम खुद से ज्यादा यकीन करते हैं और फिर वही लोग हमें बदल कर खुद बदल जाते हैं हस्ते हस्ते अपना जीवन बिताओ और भूल जाओ जो तुम्हें भूल गया हो मेरे भाग्य को भी गिला रहा मुझसे कि किसी और का होता तो समवर गया होता हम रखते हैं संबंध तो निभाते हैं जिन्दगी भर हमसे बदले नहीं जाते रिष्टे कपड़ों की तरह रिष्टे संजोने के लिए एक इनसान जुकता चला गया और लोगों ने इसे उसकी आउकात समझ लिया रिष्टों को वक्त दो प्यार भी रहेगा और साथ भी खुशी देने वाले अपने ही होते हैं पर गम देने वाले भी अपरिचित नहीं होते सिकंदर तो हम अपनी मर्जी से हैं और हम दुनिया नहीं दिल जीतने आए हैं अपनी अच्छाई पर क्या गुरूर करूँ किसी की कहानी में शायद मैं भी गलत हूँ वक्त ने थोड़ा साथ क्या छोड़ा लोगों ने मेरी काबिलियत पर शक करना शुरू कर दिया कपड़े मैले जरूर है साहब लेकिन दिल बहुत साफ है मुझे बोलना बहुत पसंद है लेकिन सिर्फ उनके सामने जो मुझे सुनना पसंद करते हैं कभी आकर मिलोगे तो जान जाओगे हम वैसे नहीं जैसे बताए जाते है खेल खेलने में तभी मज़ा आता है जब जिन्दगी दाव पर लगी हो नाम की दोस्ती और काम की यारी दूसरों की तरह नहीं है स्वभाव हमारी कुछ लोग मुझे गलत समझते हैं तो मुझे बुरा नहीं लगता क्योंकि वह मुझे उतना ही समझते हैं जितनी उन में समझ है हमेशा तूटने का मतलब खत्म होना ही नहीं होता कभी कभी तूटने से जिन्दगी भी शुरू होती है रोटी से विचित्र कुछ भी नहीं इनसान पाने के लिए भी दोड़ता है और पचाने के लिए भी जिन्दगी में हर शौक अपने आप पूरे हो जाएंगे बस जरा सी घर की जिम्मेदारियां तो आने दो हमारे अनकहे रिष्टे का दृष्य भी कमाल है ना कोई वादा ना कोई करार फिर भी प्यार उत्कृस्ट है मुस्कुराहट पर तो हजारों फिदा होते हैं बात तो तब बने जब आंसूओं का भी कोई हिस्सेदार हो जहां आपकी बातों को समझने वाले न हो वहां मत बोला करिये क्योंकि भैस के सामने बीन बजाने का कोई फाइदा नहीं अकेलापन बहुत सुकून देता है जब कोई अपना बहुत करीब आकर छोड़ दिया हो इतना दर्द दे रही है जिंदगी कि अब दर्द को भी दर्द होता है विश्वास करने वाले से ज्यादा बेवकूफ विश्वास को तोड़ने वाला होता है क्योंकि वो सिर्फ एक छोटे से स्वार्थ के लिए एक प्यारे इनसान को खो देता है गलत इनसान की सही चीज भी बुरी लगती है और सही इनसान गलत भी कर दें तो वह सबको सही लगता है एक भूल क्या हो गई हमसे महाशय कि पूरा जमाना जज बन गया बुरे वक्त की एक खासियत यह भी है कि आपको वह लोग भी सलाह देने लगते हैं जो खुद किसी काबिल नहीं होते समझदारी की बातें सिर्फ दो ही लोग करते हैं एक वह जिसकी उम्र अधिक हो और एक वो जिसने बहुत कम उम्र में बुरा वक्त देखा हो हमें अपनी गलतियों की सजा तुरंत भले न मिले पर समय के साथ कभी न कभी अवश्य मिलती है आत्म विश्वास का मतलब यह नहीं है कि आप सभी सवालों का जवाब जानते हैं बलकि आत्म विश्वास का मतलब यह है कि आप हर सवाल का सामना करने के लिए तैयार हैं दिखावा और जूठ बोलकर व्यवहार बनाने से अच्छा है सच बोल कर दुश्मन बना लूँ आपके साथ कभी विश्वास घात नहीं होगा कोई चाहिए जो हाथ थाम कर कहे वक्त ही तो है आज बुरा है, कल बेहतरीन होगा काफी करीब आकर समझाया उसने दूरी का मतलब क्या होता है इलाइची के दाने साहे भाग गयअपना मेहक उतनी ही बिखरी, पिसी गई जितना भरोसा भी कितना अजीब है किसी एक इनसान की सच्चाई को देख कर ही शुरू होता है और फिर उसी इनसान की सच्चाई जान कर ही खत्म भी हो जाता है कुछ यादें ऐसी होती हैं जिन्हें ना हम भूल सकते हैं और ना ही किसी को बता सकते हैं बड़े ही अजीब है ये जिन्दगी के रास्ते अंजानी मोड़ पर कुछ लोग अपने बन जाते हैं मिलने की खुशी दे या ना दे मगर बिछडने का गम जरूर दे जाते हैं वह इनसान जिन्दगी में हमेशा अकेला रह जाता है पैसा इनसान को उपर ले जा सकता है लेकिन इनसान पैसा उपर नहीं ले जा सकता अब डर घाव से नहीं लोगों के लगाव से लगता है कुछ लोग साथ नहीं सिर्फ सबक देते हैं इनसानी जिस्म में सैकडों हैवान देखे हैं मैंने दिल में रंजेश रख महफिल में आए महमान देखे हैं भरोसा तूटने की आवाज नहीं होती लेकिन गूंज जिन्दगी भर सुनाई देती है बहुत अकेले होते हैं वो लोग जो खुद रूट कर खुद ही मान जाते हैं हवा की तरह होती हैं मुसीबतें भी कितनी भी खिड़कियां बंद कर लो अंदर आ ही जाती है नहीं है कोई शिकायत गैरों से दोस्तों लेकिन उमीद अब अपनों से भी नहीं है कमाई हुए दोस्त बिछड़ गए कमाने की चक्कर में बुरे वक्त ने मुझे इतना तो समझा दिया कि मुझे सबसे ज्यादा मेरी जरूरत है लोगों की नहीं ऐज जिन्दगी ऐसा भी नहीं कि तुम से परेशान हूँ मैं बस कुछ अपनों के रवईयों से हैरान हूँ में एक मैं हूँ जो उसे अपनी हर खुशी में शामिल करता हूँ और एक वो है जो मुझे बस अपनी परेशानी में याद करता है पहले जिन्दगी में थोड़ी सी टेंशन थी अब टेंशन में थोड़ी सी जिन्दगी रह गई है हर कोई मिलता है यहां पहन के सच का नकाब कैसे पहचाने कोई कौन है अच्छा, कौन है खराब क्या थामे और क्या हो गया खुल के हंसे जमाना हो गया सब भूल गए भूल जाने दो सब याद करेंगे मतलब के दिन तो आने दो सैकडों अकल मंद मिलते हैं पर काम के लोग चंद मिलते हैं जब मुसीबत आती है तब भगवान के सिवा सब के दर्वाजे बंद मिलते हैं इंसान चाहे कितना भी लखी क्यों नहो फिर भी कुछ सपने अधूरे ही रह जाते हैं सुर्मे की तरह पीसा है हमें हालातोंने तब जाकर चड़े हैं लोगों की नजर में कुछ दिन दूर रहना जरूरी है जिन्दगी भर साथ रहने के लिए जिन्दगी में इतने काबिल बन जाओ कि जहां चाहते हो वही रिष्टा हो जाए महत्व हैसियत को मिलती है और हम भाव लिए फिरते है यहाँ तो जिन्दगी जीना भी एक हुनर है दोस्तों जो जीना सीख गया वो यहाँ विनर है दोस्तों जिन्दगी व्हाटसअब के लास्ट सीन जैसी है सब को अपनी छिपानी है और दूसरों की देखनी है हमारा कोई क्या बिगाड सकता है क्योंकि हमारी किस्मत उसने लिखी है जिसका कोई कुछ नहीं बिगाड सकता वक्त जानता है हर चेहरे को बेनकाब करना जिन्दगी का एक उसूल यही है कि वो भी एक दिन रोता है जो दूसरों को रुलाता है संयोग नहीं मिलना राहों पर हर मोड पर एक उद्देश्य साथ होता है कुछ चीजें कमजोर सनरक्षन में भी सुरक्षित रहती है जैसे मिट्टी के गुल्लक में लोहे के सिक्के थाम लो हाथ उसका जो तुमसे प्यार करे ये जिन्दगी ठहरेगी नहीं गुजर जाएगी पनाह मिल जाए रूह को जिसका हाथ छूकर बस तुम उसी हथेली पर अपना घर बना लो मैंने कभी गीता और कुरान को लड़ते नहीं देखा और जो इनके लिए लड़ते हैं उन्हें कभी पढ़ते नहीं देखा अहम जिन में कम होता है अहमियत उनकी ज्यादा होती है माया कभी खत्म नहीं होती वो सिर्फ बढ़ती है या सुकून बनकर या दर्द बनकर बाजियां पलट जाती है दोस्तो जब इनसान बदल जाते हैं कभी कभी नए लोग पुराने लोगों से बहतर मिल जाते हैं दूसरों का गुस्सा और अपनी अकल सब को ज्यादा ही लगता है दूसरों का बुरा सोचने वालों का कभी भला नहीं होता जब कोई बात दिल पर लग जाए तो उसे भूलना बहुत मुश्किल होता है रेस चाहे गाडियों की हो या जिन्दगी की जीतते तो वो ही लोग हैं जो सही वक्त पर गियर बदलते हैं कहानी खत्म हो तो कुछ ऐसे खत्म हो कि लोग रोने लगे तालियां बजाते बजाते घमंड न करना जिन्दगी में भाग्य बदलती रहती है शीशा वही रहता है बस तस्वीर बदलती रहती है इज़त के रिष्टे प्रेम से बढ़ कर होते हैं हमें भी कुछ सहन करना सीखना चाहिए क्योंकि हम में भी ऐसी बहुत सी कमिया हैं जिन्हें दूसरे सहते हैं जहां छोटे कमरों में कैद हो जाती है जिन्दगी लोग उसे बड़ा शहर कहते हैं हमें अक्सर महसूस होता है कि दूसरों का जीवन अच्छा है लेकिन हम भूल जाते हैं कि उनके लिए हम भी दूसरे ही हैं जो आपकी खामोशी को न पढ़ पाए उसे बोलकर अपना दर्द बताना वक्त बरबाद करने जैसा है पहचान सबसे रखो और भरोसा सिर्फ खुद पर इनसान खामोश तब होता है जब उसके अंदर बहुत शोर होता है दुख कई बार सलाह नहीं सहारा मांगता है दिखावा मत कर शहर में शालीन होने का लोग खामोश तो हैं पर ना समझ नहीं किरदार उंचा करना है तो अपना हुनर दिखाओ उकात नहीं सच है, दुनिया किसी को याद नहीं रखती, मत भागो उन लोगों के पीछे जिन्हें तुम्हारी कोई परवाह ही नहीं, तनहा चलना ही अच्छा है अगर तुम्हारे साथ टाइम पास हो रहा हो, जिन्दगी को समझना बहुत मुश्किल है, कोई सपनों की खातिर अपनों से दूर रहता है, तो कोई अपनों की खातिर सपनों से दूर, जीवन का एक सच, मैं हमेशा खुश रहता हूं, क्यों? क्योंकि मैं किसी से कोई उमीद नहीं रखता, उमीदें हमेशा दर्द देती हैं, मुंhos से माफ करने में वक्त नहीं लगता, दिल से माफ करने में उम्र बीद जाती है, बात लगाव और एहसास की होती है, वरना मैसेज तो कमपनी वाले भी करते हैं, तन और मन दोनों से ताकतवर बनिये, क्योंकि कमजोर लोगों को ये दुनिया सताती बहुत है, न फिसले इस उमीद में कि कोई उठा लेगा, देखिएगा जब मुसीबत में तो हर कोई मजा लेगा, भोजन हो या प्यार अगर किसी को ज्यादा दे दो, तो वह अधूरा छोड़ कर चला जाता है, लगाव चेहरे से नहीं, दिल से होना चाहिए, क्योंकि खूबसूरत चेहरों में अक्सर घमंड होता है, खुआहिशों की तलाश में जिन्दगी ना गु आज जो धूप सुकून देती है, कल इसी धूप से जलन होगी, ये दर्शाता है कि जिन्दगी के हर दिन एक जैसी नहीं होते, आज दुख तो कल सुख जरूर होगा, आपकी खुशियों में वो लोग शामिल होते हैं जिनको आप चाहते हैं, और आपके दुखों में वो ल माग में पके, तो इनसान को बीमार कर देती है, मैंने तो मांगा था थोड़ा सा उजाला अपनी जिन्दगी में, वाहरे चाहने वाले, तुने तो आग ही लगा दी जिन्दगी में, अक्सर अच्छे लोगों की जिन्दगी किसी धोखे बाज लोगों की वजह से खराब हो जिसे मज़ा आता हो दिल से खेलने में, उसे क्या पता दर्द क्या होता है, कुछ पल ऐसे होते हैं, बीत तो जाते हैं, पर उसकी यादें हमेशा दर्द देती हैं, आनंद वहां नहीं जहां धन मिले, आनंद तो वहां है जहां मन मिले, किसी में कोई कमी दिखाई दे, तो खुद से बात करें। कौन कहता है कि दूरियां किलो मीटरों में ना पी जाती है। खुद से मिलने में भी उम्र गुजर जाती है। इंसानों की आदत है। ना मिले तो सब्र नहीं करते और मिल जाए तो قदर नहीं करते। रिष्टा रखना हो तो अच्छाई बयां करते रहो और खत्म करना हो तो सच्चाई बयां कर दो। पहाडियों की तरह खामोश है आज के संबंध और रिष्टे। जब तक हम न पुकारें उधर से आवाज ही नहीं आती। सच्चाई यह नहीं कि लोग बदल जाते हैं। सच्चाई यह है कि मुकट उतर जाते हैं। मत कर यकीन यहां पल भर की भेंट पर जरूरत नहों तो लोग सालों के रिष्टे भूल जाते हैं। सत्य कह देने से मन बड़ा हलका हो जाता है। असत्य कहने वाले को डर कलका हो जाता है। जरूरी नहीं है बीमार होने की वजह बीमारी ही हो। कुछ लोग तो दूसरों की खुशियां देख कर भी बीमार हो जाते हैं। रिश्टों को गलतियां नहीं गलत फहमियां कमजोर करती हैं। इसलिए कानों के बजाए आँखों प पता नहीं चलता। जो मीठेपन का लेप छड़ाकर प्यारी बातें करते हैं को कटुता का तो क्ब रंक दिखा दें। इसका पता नहीं चलता। वह रहिए जो आप हैं और वह कहिए जो आप महसूस करते हैं। क्योंकि जो लोग बुरा मानते हैं माएने नहीं रखते और जो लोग माएने रखते हैं वो बुरा नहीं मानते किसी ने एक नाराज शखस से पूछा कि गुस्सा क्या है उसने बहुत खूबसूरत जवाब दिया कि दूसरे की गलती की सजा खुद को देना दुनिया में लगभग आठ सौ तरह के खेल खेले जाते हैं लेकिन भावनाओं से खेलना लोगों का सबसे पसंदीदा खेल है दूर जाने की कई मिल जाते हैं बहाने साथ वही रहते हैं जिनहें आते हैं रिष्टे निभाने साथ देने वाले कभी हालात नहीं और हालात देखने वाले कभी साथ नहीं देते। दिल कहे वो मनजूरी। कुछ रिष्टे मुनाफा नहीं देते मगर जिन्दगी को अमीर बना देते हैं। खुश रहना सीखिए बाकी सब तो चलता रहेगा। कोई अपना बिछडता रहेगा और कोई पराया मिलता रहेगा। शिकायतों से घर नहीं चलते एक उम्र के बाद कमाना ही पड़ता है। अपनी जिन्दगी के किसी भी दिन को मत कोसना क्योंकि अच्छा दिन खुशियां लाता है और बुरा दिन अनुभव। एक सफल जिन्दगी के लिए दोनों जरूरी हैं। अगर हमारी जिन्दगी में बुरा वक्त ना आए तो हम अपनों में पराये और परायों में अपने नहीं ढूंड पाएंगे। मुसीबत में अगर मदद मांगो तो सोच कर मांगना क्योंकि मुसीबत थोड़ी देर की होती है और उपकार जिन्दगी भर का। जीवन में तीन लोगों को कभी नहीं भूलना चाहिए। दुख में मदद करने वाले को दुख में साथ छोडने वाले को और तीसरा दुख में डालने वाले को। इनसान जिन्दगी में गलतियां करके उतना दुखी नहीं होता है जितना कि वह बार बार उन गलतियों के बारे में सोच कर होता है। जो लोग ना तो अपनी गलतियों से सीखते हैं और ना दूसरों की गलतियों से सीखते हैं ऐसे लोग बरबाद हो जाते हैं आप कितनी भी बार इमानदार और सही क्यों ना हो लेकिन दुनिया आपकी एक गलती का प्रतीक्षा करती है गलती निकालने के लिए भेजा चाहिए और गलती कबूल करने के लिए कलेजा चाहिए गलती को ढूंडना, मानना और सुधारना ही मनुष्य का बड़पन है खर्च कर दिया खुद को कुछ मतलबी लोगों पर जो हमेशा मेरे साथ थे सिर्फ मतलब के लिए दिलों में मतलब और जुबान से प्यार करते हैं बहुत से लोग दुनिया में यही कारोबार करते हैं किसी ने क्या खूब लिखा है मैं पसंद तो बहुत हूँ सबको पर जब उनको मेरी जरूरत होती है तब मतलबी निकली दुनिया जिसे मैं देर से जान पाया, कमजोरी थी मेरी, सभी को अपना कहता चला आया कोई समझे तो एक बात कहूं साहब, तनहाई सौगोना बेहतर है, मतलबी लोगों से जो लोग दूसरों की आँखों में आँसू लाते हैं, वह कैसे भूल जाते हैं, कि उनके पास भी दो आँखें हैं गलत है ये सोच तेरी, लोग रोएंगे तेरी गैर उपस्थिती में मैंने मुर्दे के पीछे चलती भीड में भी लोगों को हंसते देखा है, उपर से देखने पर तो सब अच्छे दिखते हैं, लेकिन उनके अंदर का असली पता तो साथ में रहने पर ही चलता है सचे रिष्टे तब भी हमारा साथ निभाते हैं, जब मतलबी लोग हमारा साथ छोड़ देते हैं दोस्तों, यह वीडियो यही पर समाप्त होती है, मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को यह वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया तो कमेंट में जैश्री राधे कृष्ण लिखें और ऐसे ही प्रेणा दायक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन आइकॉन को अल पर सेट कर लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिस्तेदारों से शेयर कीजिए ताकि उनका भी भला हो सके मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद जैश्री राधे कृष्ण